दोस्तों गोरगपुर विशुभी देले के एंटरिंस एक्जाम का रिजल्ट कैसे चेक किया जाए इसी के बारे में हम वीडियो में बात करेंगे मैं आपको step by step बताऊंगा कि result कैसे चेक करना है क्योंकि मुझे बहुत से मेसेज़िस आ रहे हैं सबी लोग यह जानना चाहते ह कि जो परवेज परिच्छा का result है उसे कैसे चेक किया जाए तो देखिए result चेक करना बहुत ही आसान है मैं अभी आपको step by step बताऊंगा लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिज जाता है देखिए गोरगपुर विसविद्याले के प्रवेज परिच्छा का result चेक करना बहुत ही आसान है result चेक करने के लिए आप गोरगपुर विसविद्याले के official website पर जा सकते हैं या फिर आप Google में search कर सकते हैं GKP Colleges जैसे ही आप GKP Colleges search करेंगे आपको जो सबसे प आप से देख लीजी एक बर आप सिख जाएंगे तो बहुत ही आसानी से आप अपने result को चेक कर सकते हैं तो simply आपको यहाँ पर क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे सबसे उपर आप देखिए लिखा हुआ है DDU तो DDU को आपको यहाँ पर simply click कर देना है कोई भी आड़ आता है आप उसको स्किप कर दीजेगा पेज को नीचे करेंगे तो गोरगपुर विशुविद्याले से रिलेटेट सबी जो लिंक है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर देखिए सबसे उपर ही entrance result का जो लिंक है यहाँ पर update कर दिया गया है तो simply आप आपको entrance result के सामने जो link दिख रहा है click here यहाँ पर आपको click कर देना है तो जैसे ही आप click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर जो result चेक करने वाले link है वो आपको देखने को मिल जाएंगे page को नीचे कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुए है तो यहाँ पर जिस भी course के लिए result जारी होगा उसका जो link है इस वाले table में आपको देखने को मिल जाएगा आप देख सकते हैं लिखा हुए है result इसी table में देखने को मिल जाएगा अभी फिलाल के लिए यहाँ पर coming soon दिखा रहा है यानि कि अभी result जारी नहीं हुआ है लेकि जैसे ही जारी होगा यहाँ पर check result का एक link आपको देखने को मिल जाएगा जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने result चेक करने वाला जो portal है यानि की page है वो open हो जाएगा अब वहाँ पर आपको दो simple steps follow करने हैं सबसे पहले आपको वहाँ पर अपना roll number डालना है उसके बाद date of birth select करने के बाद check result पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका जो result है वो आपके screen पर देख जाएगा और दोस्तों अगर किसी भी reasons की वाज़े से आपके जो result है वहाँ पर soon नहीं होता है तो आप यह मान के चलिए कि आपके course की लिए जो अब यह result है वो जारी नहीं किया गया है जैसे ही result जारी होता है आपका भी जो वहाँ पर result है वो दिखना सुरू हो जाएगा तो आप लोगों को बिल्कुल भी परिशायन नहीं होना है थोड़ा patience रखिएगा एक तारीक से लेकर के 6 तारीक यानि कि 1 अगस्त से लेकर के 6 अगस्त के बीच सभी जो result है वो जारी ह होने वाले हैं और जिन भी course के लिए परवेश परिच्छा सबसे पहले हुआ है उन्ही course के लिए जो result है वो सबसे पहले जारी किया जाएगा और एके करके सभी के entrance exam के result जारी किये जाएंगे तो आपको बिल्कुल भी परिशान नहीं होना है जस्ट आपको wait करना है और अप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको entrance exam का result चेक करना है और दोस्तों जैसे ही आप सभी के result आने सुरू हो जाएंगे आपको हमारे telegram group में सबसे पहले update कर दिया जाएगा तो अगर अभी तक आपने हमारे telegram group को join नहीं किया है जिसका link आपको description box में मिल ज नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद